ट्रेडर्स एक बाइंग अपॉर्चुनिटी देख रहा हूँ मैं। एक्चुअली ये लेवल्स पे ब्रेकआउट था, मार्केट ऑलरेडी ऊपर आ चुका है, नीचे आने की कोशिश कर रहा है मार्केट, बट नीचे आ नहीं पा रहा है। देखिए बार बार ये आपको दिख रहा होगा ये बाइंग प्रेशर, तो इसलिए मैं ये लेवल्स के ऊपर बाय कर रहा हूँ। एक काम करते हैं, ये लेवल्स के ऊपर बाय कर देते हैं। ट्वेंटी थोड़ा नीचे मिल जाता तो क्या मेरा स्टॉप लॉस फिर बड़ा नहीं रहता इतना, बट ठीक है, हम लोग ये लेवल्स पे बाय कर देते हैं। ट्रेडर्स ऑलमोस्ट सिक्स थाउजेंड के आसपास पहले ही फ्राइडे का हमको इशू है कि फ्राइडे के दिन पे लॉसेस होते हैं हमारे, बैक टू बैक तीन फ्राइडे से लॉस हो चुके हैं और टेलीग्राम पे मैंने अपडेट कर दिया बाय द वे. सिक्स थाउजेंड के आसपास लॉस चल रहा है। स्टॉप लॉस एंड टारगेट कहाँ लगाएंगे? ठीक है, एक्सपेक्टेड नहीं था कि वो इतना नीचे आ जाएगा, अगर आ जाता तो मैं शायद नीचे के लेवल से बाय करता, बट ठीक है, that's okay, it's a part of game. हम वेट करेंगे। स्टॉप लॉस हम लगाने वाले हैं, मैंने प्लान किया है समवेयर अराउंड स्टॉप लॉस दे देंगे सेवन फिफ्टी टू, ठीक रहेगा स्टॉप लॉस सेवन फिफ्टी। और इसके अगेंस्ट में टारगेट के लिए क्या रूम है हमारे पास? ओके, टारगेट तो हम नाइन थर्टी का प्लान करेंगे, या एक काम करते हैं नाइन थर्टी फाइव का करते हैं प्लान। तो हमारे पास टारगेट के लिए बहुत अच्छा रूम है, तो स्टॉप लॉस भी थोड़ा सा मैं नीचे लगाना पसंद करूंगा, समवेयर अराउंड सेवन ट्वेंटी सिक्स, सेवन ट्वेंटी सिक्स का स्टॉप लॉस, नाइन थर्टी सिक्स का target, exit limit nine thirty six will be my target. ऊपर आ चुका है ये। एंड स्टॉप लॉस हम प्लान कर रहे हैं seven twenty six, exit S L M seven twenty six. Okay, मैंने आपको लास्ट वीडियो में कहा था कि प्रोबेबली फ्राइडे के दिन पे या मंडे के दिन पे हम प्लान करेंगे ऐसा ट्रेड लेना जहां पर मैं सिर्फ स्टॉप लॉस लगा के रुकूंगा और ट्रेल करते हुए चलेंगे। आज मैंने वो ट्रेड नहीं लिया हुआ है। रीज़न बिहाइंड कि कहीं ना कहीं हम एक जोन के अंदर बैठे हुए हैं, मतलब ये है अपर जोन और ये है लोअर जोन। ओके, जैसे कि आपको यहाँ पर दिख रहा है, सॉरी ये नहीं, ये जोन, एक ये लोअर जोन है और ये अपर जोन है। तो वो जो ट्रेड सेटअप जो मैंने आपको बताया, जो ट्रेड प्लान बताया, वो तब किया जाता है जब मार्केट एक जोन के बाहर आ चुका है, एक उसने एक लाइक अच्छा खासा लेवल तोड़ दिया, लेट से कोई यहाँ वाला लेवल तोड़ दिया, बड़ा लेवल, या नीचे वाला लेवल तोड़ दिया, तब वैसा प्लान किया जाता है। एज ऑफ नाउ आज के दिन पे वो सेट वो सेटअप करना कोई लॉजिकल नहीं होगा, इसलिए मैंने अच्छा खासा टारगेट एंड स्टॉप लॉस लगाया हुआ है। रिस्क लिया हुआ मैंने, दैट्स ओके। उसके अगेंस्ट में हम इतना टारगेट भी और इतना पैसा भी कमाने की प्रोबेबिलिटी रखते हैं। ओके, करंटली ऑलमोस्ट वो टू थाउजेंड के आसपास लॉस चल रहा है। Target and stop loss intact. Stay tuned traders, मैं आपको अपडेट करता हूँ।
ट्रेडर्स, मार्केट ने नीचे फॉल किया हुआ है ऑलमोस्ट 7800। इसने देखिए लो लगाया है जस्ट अभी आई थिंक 760 का, बट दैट्स ओके। क्यों मैं ओके बोल रहा हूँ? क्योंकि मार्केट जो है कहाँ से रिवर्स कर रहा है देखिए ट्रेडर्स, ये एग्जैक्टली अपने सपोर्ट लेवल से अगर इसको हम प्रॉपरली ड्रॉ करते हैं, this is the support level और ये है हमारा रेजिस्टेंस लेवल। तो मार्केट यहाँ से कहीं ना कहीं अच्छा रिकवर कर देगा और ऑलमोस्ट एट थाउजेंड, सॉरी सेवन थाउजेंड, फाइव थाउजेंड के आसपास अपना यहाँ पर लॉस चल रहा है। ठीक है, ये काइंड ऑफ एक वीक हैंड्स को निकालने का मोमेंटम मुझे लग रहा है। अगर मार्केट लेट्स से अब अगेन इस चैनल को, मतलब ये बॉटम लेवल्स को ट्राई करता है हिट करने के लिए, तो प्रोबेबिलिटीज़ की हमने गलत ट्रेड लिया हुआ है और हम प्रोबेबिलिटीज़ है कि हम अपना स्टॉप लॉस देके निकलने वाले हैं। Stop loss and target are intact. 726 का अपना स्टॉप लॉस है, 936 का हमारा टारगेट है, ऑलमोस्ट 4900 के आसपास अपना यहाँ पर लॉस चल रहा है। Traders, market back to pavilion almost देखिए कॉस्ट के आसपास आ चुका है ये। जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पर सपोर्ट लेवल है, ये सपोर्ट सपोर्ट सपोर्ट, तो मार्केट की probability is very high. Issue सिर्फ तब क्रिएट होता कि अगर यहाँ से, जैसे कि यहाँ पर देखो ट्राई किया गया नीचे फिर से नीचे ड्रॉ डाउन करने के लिए, बट वैसा नहीं हुआ, मार्केट ने कंटिन्यूशन के हिसाब से किया हुआ है। ऐसा क्यों हो रहा है, मैं बाइंग साइड क्यों देख रहा हूँ, इसके पीछे देखो सेटअप तो मैंने आपको बताया कि ब्रेकआउट है। जनरली मैं इतना back to back green candles पे नहीं लेता हूँ, रिट्रेसमेंट का वेट करता हूँ। और जैसे ही मैंने लाइक पोस्ट भी किया हुआ है, लिटरली मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि काफ़ी लोग ये पॉइंट को समझ चुके हैं कि मैं बाइंग साइड हूँ, क्योंकि बैक टू बैक रैली कर रहा है, ये सबको पता है। जो भी मेरा पुराने फॉलोअर्स हैं ये पता है कि मैं कभी भी ऐसे सेटअप्स पे काम नहीं करता हूँ, रिट्रेसमेंट होता है तो ही मैं वेट करता हूँ और लेता हूँ। और कैसे रिट्रेसमेंट पे बाय करना होता है, जैसे ही आपने लेट से ये ब्रेकआउट हुआ, अब आपको यहाँ बाय करना था, अगर आपसे मिस हो चुका है तो व्हाट यू कैन डू, आप बॉटम से लेके टॉप तक फिबोनाची लगा सकते हो। और जैसे ही कोई एक रिट्रेसमेंट के नियर बाय है, जैसे अगर आप यहाँ पर ध्यान देते हो, हमने ट्रेड आपको मैंने ये भी बताया 1202, जैसे ही ये इसके नियर बाय आया और मैंने ट्रेड लिया हुआ है, ऑलमोस्ट ग्रीन कैंडल के नियर बाय बनते हुए मैंने ट्रेड ले लिया। तो आप वैसा कर सकते हो। थोड़ा हमने ऊपर लिया हुआ, थोड़ा क्या एक्चुअली 30 टू 35 पॉइंट्स हमने ऊपर लिया है ऑलमोस्ट। अगर मेरे क्वांटिटी के हिसाब से देखोगे तो 9000 ज़्यादा, बट फिर भी लिया हुआ मैंने। क्यों? क्योंकि bank nifty का अभी भी बहुत बड़ा पेंडिंग वर्क है, bank nifty को ऊपर जाना है, nifty ऑलरेडी अपना लाइफ टाइम हाई लगा चुका है। और अगर आप ध्यान दोगे, अब ऐसा हो भी रहा है कि nifty को एक जगह थोड़ा पॉज करके bank nifty ज़्यादा खींचा जा रहा है अपसाइड, तो वो थिंकिंग अगर आप ध्यान से दोनों को कंपेयर करते हुए चलते हो तो आपको बार बार दिखेगा ये। तो उस लॉजिक के हिसाब से यहाँ पर रनिंग मार्केट भी चल रहा है, मार्केट ऊपर जाने की कोशिश भी कर रहा है। और साथ में एक और इंपॉर्टेंट साइकोलॉजी मैं आपको बता रहा हूँ। देखो क्या होता है मार्केट में, मार्केट गिरता कब है? मार्केट तब गिरता है जब ऑलमोस्ट सब लगभग अपना पोर्टफोलियो लेके बैठे हुए हैं ऊपर के लेवल्स पे और लाइक और एक्सपेक्ट कर रहे हैं मार्केट ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा। ओके, अब अभी भी हम कहीं ना कहीं टॉप के नियर बाय हैं, बट अब साइकोलॉजी क्या चल रही है, 50% पोर्टफोलियो पड़ा हुआ है, 30% पोर्टफोलियो पड़ा हुआ है, बाकी सब आइडल कैश लेके बैठे हुए हैं। मार्केट जैसे ही गिरे और बाइंग करे। अब ये रिसेंट टाइम्स में अब जैसे कि लाइक बहुत यंगस्टर्स ज्वाइन हो चुके हैं मार्केट के अंदर 2020 से लेके 2021 में, तो इन पीरियड में अब रिटेल ट्रेडर्स की ताकत बहुत बढ़ चुकी है और अब हम घबराते नहीं है कि मार्केट फॉल कर रहा है तो क्या करें। सबको पता है कि nifty 50 के अच्छे अच्छे हैवी वेट स्टॉक्स उठा के रखना है और पैसा बनता है बिना मेहनत किए। तो ऐसे साइकोलॉजी बन चुकी है, तो इतना इजी वे में मार्केट आपको नीचे के रेट्स में नहीं मिलेगा। मार्केट ऐसा नहीं गिरता, मार्केट की आदत है हमेशा पैनिक के हिसाब से गिरेगा। अब जो है पैनिक नहीं चल रहा है, भले ही हमारी इकोनॉमी कुछ लाइक अंडर परफॉर्म कर रही है, बहुत कम परफॉर्म कर रही है compare to stock market momentum, but still ये सब चीज़ें जानकारी है। और अगर हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट सच में गिरेगा गिरेगा गिरेगा, हमको नीचे के लेवल्स में एंट्री मिलेगी, एब्सोल्युटली नो। मार्केट की पुरानी आदत है, जब भी, भी हम कंफर्टेबल फील, जब तक हमको कंफर्टेबल फील नहीं कराएगा ऊपर के लेवल्स पे, तब तक मार्केट नहीं गिरने वाला है। दो दिन अच्छा फॉल करने के बाद थर्ड डे पे आपने देखा मार्केट कैसे गैप अप खुला और मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। तो आजकल का मार्केट वैसा हो चुका है। पहले हम लोग जैसे नॉर्मल रिटेल ट्रेडर्स होते थे, वो लोग पूरा डिपेंडेंट होते हैं एफ आई एस क्या कर रहे हैं, वो लोग बेच रहे हैं क्या, हम भी निकल जाए मार्केट से, वैसे थिंकिंग चलती थी मार्केट में। अब वैसा नहीं चलता है ट्रेडर्स। अब literally we don't even care कि एफ आई एस बाय कर रहे हैं, डी आई सेल कर रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, कुछ भी चल रहा है मार्केट में। मार्केट नीचे गिरा है, अच्छे अच्छे स्टॉक्स, रिलायंस आपका टी सी एस हो गए, इन्फोसिस हो गया, ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं, एशियन पेंट्स हो गया, हिंदुस्तान हो गया, ऐसे बहुत स्टॉक्स हैं जो लोग लेके जस्ट बैठ जाते हैं, कोई इशू की बात नहीं, आराम से मार्केट जब ऊपर जाएगा तो हम प्रॉफिट बुक करेंगे। आजकल थिंकिंग वैसे चल रही है, तो इतना हम कॉन्फिडेंटली बैठे हुए हैं तो मार्केट नीचे नहीं आने वाला है, इतना ईजिली साइडवेज हो सकता है या तो बुलिश एक्सपेक्ट कर सकते हो आप। ओके, ऑलमोस्ट देखिए ये अगेन थोड़ा नीचे आया हुआ है, 6000 के आसपास लॉस चल रहा है। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। ऑलमोस्ट 726 का अपना यहाँ पर स्टॉप लॉस है। ट्रेडर्स फाइनली एक अच्छा मूव 900 के आसपास तो आ चुके हैं हम, टारगेट 936 का है, अभी भी मंजिल थोड़ी दूर है, ठीक है, वेट करेंगे हम, वेट करेंगे। आई थिंक ऐसा उसने मूव किया है तो इसकी प्रोबेबिलिटी इज़ वेरी हाई कि आज का वो डे हाई भी ब्रेक कर दे, बट रिस्क नहीं लेंगे। हो सकता है कि ये लेवल्स के आसपास लोगों के स्टॉप लॉस वगैरह पड़े हो, और वहाँ से वो फ्लिक करके नीचे की तरफ आ जाए। तो इसलिए मैंने यहाँ पर टारगेट रखा हुआ है। डे हाई अगर आप आज आपका देखोगे तो 955 है bank nifty का और हमने टारगेट लगाया हुआ है 936, तो मतलब सेफर साइड हम लोग यहाँ पर निकलने वाले हैं। स्टॉप लॉस चाहिए तो ट्रेल कर सकते हैं हम लोग ये लेवल्स के ऊपर। I think stop loss हम 760 के आसपास लगा देते हैं, ठीक है। थोड़ा मोमेंटम करता है तो स्टॉप लॉस भी ट्रेल कर देते हैं। ऑलमोस्ट 17-18,000 के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। काफ़ी मैसेजेस आए हुए हैं ब्रेकआउट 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 तो पहले हो चुका है। क्या ब्रेकआउट ब्रेकआउट मैसेज करते हो आप मुझे ये लेवल से? ब्रेकआउट यहाँ हुआ है, मैंने आपको मैसेज किया ये लेवल्स के ऊपर, तो भी आप समझ रहे हो, बहुत अच्छी बात है। सिर्फ एक इजी टास्क आपके लिए ये हो चुका है जो आप समझ चुके हो कि मैं बाइंग साइड हूँ, because of this back to back rally and ये रिट्रेसमेंट आते ही मेरा मैसेज आ गया आपको, तो आपके लिए बहुत क्लियर इंडिकेशन थी हाँ बॉस कि मैं बाइंग साइड बैठा हुआ। और मार्केट का ट्रेंड कहीं ना कहीं ऊपर की तरफ खींचा हुआ लग रहा है। जो दो दिन फॉल आने के बाद जो मार्केट में एक हेल्दी मोमेंटम आ रही है, बड़े टाइम फ्रेम पे सपोर्ट पे खड़ा हुआ bank nifty, अगर आप आवरली चार्ट पे देखोगे, 15 मिनट चार्ट पे देखिए, यहाँ पर ये सपोर्ट पे खड़ा हुआ है। यहाँ पर फॉल करने के बाद इतना अच्छा यहाँ पर कैचअप हुआ है, मार्केट ने पूरा क्लियर अपसाइड मोमेंटम दिखा हुआ है। तो प्रोबेबिलिटी इज वेरी हाई कि आप भी अपसाइड देख रहे हो। शायद मेरे मैसेज ने आपको और कॉन्फिडेंस दिला दिया होगा, maybe, hope for the best. Okay, <clears throat> let's wait for the nine thirty six target है अपना। ओके ठीक है ट्रेडर्स, वेट करते हैं हम लोग। सो ट्रेडर्स देखिए, bank nifty ने हाई लगाया है 933.40 और टारगेट है हमारा 936। दो या तीन रुपए से अपना यहाँ पर टारगेट पेंडिंग है। अब uh, कुछ कमेंट्स में पूछा जाता है मुझसे कि सर दो तीन रुपए के लिए इतना बड़ा प्रॉफिट क्यों जाने देते हो ट्वेंटी एट ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो कैसे होता है ना ट्रेडर्स, देखिए अब अगर मैं लेट से यहाँ से रैंडमली एग्जिट चाहे तो मैं कर सकता हूँ, कोई इशू की बात नहीं, कौन रोकने वाला है मुझे, कोई नहीं रोकने वाला है। बट इशू क्या होगा, आज मैं तीन चार पॉइंट की वजह से मैं अपना एग्जिट कर रहा हूँ, कुछ टाइम बाद क्या होगा दस पंद्रह पॉइंट स्टार्ट हो जाए, कुछ टाइम क्या होगा बीस पच्चीस पॉइंट भी अगर मैं दूर रहूँगा अपने टारगेट से उसको मैं एग्जिट कर दूंगा। तो ये जो आदत है ना स्टार्ट होती है तीन चार पॉइंट से, धीरे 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 बड़े पॉइंट्स के गैप में हम लोग अपना टारगेट से पहले एग्जिट कर देते हैं। अगर आपका माइंडसेट क्लियर है कि आपको इतने लेवल्स का टारगेट लगाना है तो you will wait for your proper target irrespective of whatsoever. ठीक है, नाइन एटीन नाइन ट्वेंटी के आसपास आया हुआ, प्रॉपर 936 पे निकलेंगे जो हमने टारगेट अपना लगाया हुआ है 936 का। ओके, उसके पहले नहीं निकलने वाले, चाहे कुछ भी हो जाए। <clears throat> ये थोड़ा माइंडसेट आपको क्लियर रखना पड़ेगा। हाँ, किसी के लिए थोड़ा ऑफेंसिव हो सकता है कि पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट देखने के बाद आप बुक नहीं कर रहे हो ये वो वगैरह वगैरह। तो ट्रेडर्स मेरे उतने पैसे भी लगे हुए हैं, उतना मैंने टाइम इन्वेस्ट किया, मेरा सब कुछ यहाँ पर इन्वेस्टेड है, तो क्यों ना मैं अपने प्रॉपर टारगेट पे निकलूँ, क्यों मैं दो चार दस पॉइंट पहले निकलूँ, कोई लॉजिक नहीं है। ये आदत पर बड़ी बन जाए, इससे अच्छा इसको लगने ही नहीं दे रहा हूँ, राइट।
नाइन ट्वेल्व के आसपास आया हुआ है, twenty four, twenty five thousand almost there. देखो उसने हाई लगाया है थर्टी थ्री पॉइंट फोर्टी, लगभग टू पॉइंट सेवेंटी, टू पॉइंट थर्टी बोल दीजिए आप, टू पॉइंट्स, टू पॉइंट थर्टी के आसपास मेरा टारगेट यहाँ पर पेंडिंग है। और मार्केट यहाँ पर थोड़ा सा रिजेक्शन फेस कर रहा है बिकॉज वो रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। That is the exact reason कि मैंने एकदम टॉप का नहीं लगाया, उसके पहले पहले का टारगेट लगाया। अब दो तीन पॉइंट से मेरा यहाँ पर टारगेट पेंडिंग है, फिर भी मैं प्रॉपर अपने टारगेट के लिए रुकने वाला हूँ। Let's see it traders. So far video अच्छा लग रहा है, आज गुरु पूर्णिमा है तो जस्ट मुझे आपके लाइक्स चाहिए और कुछ नहीं चाहिए मुझे आपसे। सिक्स के लाइक्स का हम लोग गोल रखने वाले हैं, सिक्स थाउजेंड लाइक्स कर देना इस वीडियो के ऊपर। लास्ट तीन फ्राइडे से लॉस चल रहे हैं, फिर भी मैं प्रॉपर अपने टारगेट के लिए रुक रहा हूँ। ये वीडियो के लिए नहीं, ये मेरे नेचर में है कि मैं इतना स्ट्रिक्ट वे में अपने टारगेट एंड स्टॉप लॉस को फॉलो करता हूँ। ऑलराइट, ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। Let's wait for nine thirty six. Finally traders अपना टारगेट अचीव हो चुका है, इसको हम कैंसिल करने वाले हैं। सो बुक किया हमने thirty two thousand nine seventy seven. Profit से कुछ भी मज़ा नहीं है, प्रॉफिट से मैं बिल्कुल खुश नहीं हूँ। सिर्फ खुश इस बात का हूँ जो बैक टू बैक सीरीज बैठी हुई थी मेरी फ्राइडे की लूजिंग स्ट्रीक की, वो कम्प्लीटली अब वो चेंज हो चुका है, वो चेंज कर दिया है। सेटअप मैं एक बार टेलीग्राम पे पहले अपडेट कर दूँ। ओके, टेलीग्राम पे अपडेट कर दिया है, डन लिख दिया मैंने, that means I am exited. Okay, setup क्या था? सेटअप सिंपल सा ब्रेकआउट। अब क्या ये सिर्फ ब्रेकआउट इतने छो-, छोटे ब्रेकआउट पे ट्रेड लेते हो क्या आप? नहीं, मैं ट्रेड नहीं लेता हूँ इतने छोटे ब्रेकआउट पे। सेटअप क्या था? यहाँ पर क्लियर एक ब्रेकआउट है, साथ में यहाँ पर आपको क्लियरली दिख रहा है कि छोटे टाइम फ्रेम पे, सॉरी बड़े टाइम फ्रेम पे पंद्रह मिनट के चार्ट पे एक सपोर्ट जोन के आसपास खड़ा हुआ है मार्केट। प्लस साइकोलॉजी मैंने आपको पूरे वीडियो में समझाने की कोशिश की है कि क्यों मार्केट ऊपर जा सकता है, क्यों मार्केट ऊपर जाने की probability is very high. Retail traders are not accepting कि मार्केट यहाँ से गिर सकता है, लाइक गिर भी सकता है तो they are ready with the hard cash. जब तक मार्केट ऐसा नहीं करता ट्रेडर्स, एक बात याद रखना, ये मार्केट नॉर्मली चल रहा है। एक बहुत ही अच्छा फोटो है मेरे पास, वो मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा, आप वो देख लीजिएगा रेफर करने के लिए। बहुत लोगों ने वो देखा भी होगा, बट स्टिल ये होता है मॉडरेट, ठीक है, ये होता है अटेंशन सीकर, और ये होता है रिटेल ट्रेडर की एंट्री करने का टाइम, जहां पर वो अपना majority of the time patience lose कर देते हैं और एग्जैक्टली फिर मार्केट यहां से घूमने की कोशिश करता है। तो अब जो है ना, हम कहीं ना कहीं ये लेवल्स पे चल रहे हैं, ये लेवल्स पे भी नहीं, ये लेवल्स पे भी नहीं। जब ऐसा टाइम आएगा ना, जब हमको फील होने लगेगा कि यार बॉस मार्केट तो बहुत अच्छा चल गया, मुझे लेना चाहिए था वो लेवल्स पे, डिप आया डिप आया। फाइनली जब हम ये लेवल्स पे लेना स्टार्ट करेंगे, बाइंग करेंगे, उसके बाद जाके मार्केट गिरना स्टार्ट कर दे। That is the exact fact जो अब से नहीं कब से चल रहा है मार्केट में, जब से मार्केट है। Okay, I hope you understood the point. Setup के ऊपर क्या मैंने बहुत ज़्यादा फोकस किया? नहीं किया। मेन जो साइकोलॉजी बिहाइंड माय माइंड चल रही है उसके ऊपर ज़्यादा मैंने फोकस किया। ब्रेकआउट बहुत सिंपल सा ब्रेकआउट, आपको हर जगह पे ब्रेकआउट वगैरह दिखेंगे। ये लेवल्स पे ब्रेकआउट पे बाय करने का रीजन मैंने आपको बता दिया। सपोर्ट लेवल्स पे यहाँ पर भी सपोर्ट ले रहा है, यहाँ पर भी सपोर्ट लेके ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। Back to back green candle थी। आप मेरे पुराने फॉलोअर्स तो आपको एग्जैक्टली पता है और मुझे इसलिए ही मैसेजेस आया है कि यहाँ से फीबो लगा के 38.2% का सपोर्ट ले रहा है, रिजेक्शन ले रहा है, इसलिए आपने यहाँ पर बाय किया हुआ है। एक फोटो चाहिए तो मैं टेलीग्राम पे भी डाल दूंगा आपके रेफरेंस के लिए कि कैसे लोग स्टडी कर रहे हैं और बहुत ही मज़ा आ रहा है मुझे भी आपको ऐसे सिखाने में कि आप एग्जैक्टली समझ पा रहे हो, मेरी साइकोलॉजी समझ पा रहे हो। पैसा तो ट्रेडर्स आएगा जाएगा। लास्ट तीन फ्राइडे से लॉस किया, लगभग ऑन एन एवरेज इससे कम ही मैंने लॉस किया है और आज हमने ये फ्राइडे पे पैसा कमा लिया। ठीक है, तो पैसे आने जाने के ऊपर आपको फोकस नहीं करना है, प्रोसेस के ऊपर फोकस करना है। वीडियो थोड़ी बड़ी बन गई है, सिक्स थाउजेंड लाइक का हमने गोल रखा हुआ है। आई होप आप वो पूरा कर दोगे। Will see you directly on Monday.